हेलो, आज इस वीडियो में हम डेली यूज़ के कुछ IMPERATIVE SENTENCES को सीखते हैं कि उन्हें इंग्लिश में हम कैसे कहेंगे। फर्स्ट सेंटेंस देखिए, अगर हमें कहना है बात करना बंद करें तो हम कहेंगे स्टॉप टॉकिंग। नेक्स्ट, मेरे लिए एक कप कॉफ़ी लाओ, bring me a cup of coffee. सब्र रखो, बी पेशेंट। कृपया बिस्तर बनाओ, मेक द बेड प्लीज़। सामान खोल दो, अनपैक द लगेज। सुई में धागा डाल दो, थ्रेड द नीडल। फ़ौरन जाओ, गो एट वंस। मुझे बोलने दो, लेट मी स्पीक। एक बार और, वंस मोर। ज़िद मत करो, डू नॉट इंसिस्ट। पहले हाथ धो फिर खाओ, wash your hands first and then eat. ठंडे दिमाग से सोचो तो उसको कहेंगे हम इंग्लिश में थिंक विद कूल माइंड। अगर हमें कहना है कोशिश करते रहो तो उसे कहेंगे कीप ट्राइंग। इन्हें कल तक पूरा कर लें, उसकी इंग्लिश होगी कंप्लीट दीज बाय टुमारो। नमक देना, पास द सॉल्ट। पाँच बजे वहाँ रहना तो उसकी इंग्लिश हो जाएगी बी देयर एट फाइव। जेब कतरों से सावधान रहो, बिवेयर ऑफ पिक पॉकेट्स। अपने काम से काम रखो, माइंड योर ओन बिजनेस। अपने नाखून काट लो, ट्रिम योर नेल्स। नंगे पैर नहीं चलो, do not walk barefooted. I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही होगी।